चलिए दोस्तों CG Resettlement ऐप अगर आपके मोबाइल में आपको इंस्टॉल करना है तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको मोबाइल में प्ले स्टोर स्टार्ट करना है। जैसे कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है, मैं प्ले स्टोर पे टैप कर रहा हूँ और यहाँ पे मेरा प्ले स्टोर स्टार्ट हो चुका है। ऊपर सर्च ऑप्शन दिखाई दे रहा है प्ले स्टोर के अंदर, जहाँ पे मैं सर्च करूँगा CG Resettlement. तो यहाँ पे मैंने CG Resettlement ये टाइप कर दिया है और जैसे ही टाइप करूँगा, सर्च करूँगा तो आपको दिखाई दे रहा है CG Resettlement ऐप आ चुका है, उसका लोगो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है और सामने इंस्टॉल बटन दिखाई दे रहा है, जिसके ऊपर मैं अभी टैप करने वाला हूँ। जैसे मैं टैप करता हूँ, यहाँ पे दिखाई दे रहा है कुछ ही सेकंड्स में ये ऐप आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जाएगा और इंस्टॉल होते ही यहाँ पे ओपन बटन आ रहा है आपके लिए। अब आपको ओपन बटन पे टैप करना है। तो जैसे आप पहली बार इसे इंस्टॉल करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन दिखाई देगी, जहां पे आपको दिखाई दे रहा है कोर सेक्शन, जो कि फौजी भाइयों से रिलेटेड कोर सेक्शन की इंफॉर्मेशन यहाँ पे मिलेगी आपको, जॉब्स की इंफॉर्मेशन भी यहाँ पे मिलेगी, बिजनेस की इंफॉर्मेशन और न्यूज़ की इंफॉर्मेशन आपको इसमें मिलेगी। इसके अलावा वितरण सेवा केंद्र एक दो तीन चार की इंफॉर्मेशन भी यहाँ पे आपको मिलेगी अगर आप इसके ऊपर टैप करते हो तो। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ऐप के ऊपर अपना नाम कैसे Register करते हैं। तो यहाँ पे ऐप के अंदर राइट बॉटम कॉर्नर में आपको एक मेनू ऑप्शन दिखाई दे रहा है, जहाँ पे आप टैप करते ही आपके सामने लिस्ट ऑफ मेनूज ओपन होंगे, जिसमें सबसे लास्ट मेनू आपको लॉगिन दिखाई दे रहा है। वहाँ पे आपको टैप करना है। लॉगिन स्क्रीन आते ही आपके सामने मोबाइल नंबर और पासवर्ड एंटर करने के लिए बोला गया है, लेकिन आप नए यूज़र हो तो आपको नीचे जो साइन अप करके छोटा सा टेक्स्ट या बटन दिखाई दे रहा है उस पर आपको क्लिक करना है दोस्तों। हाँ, अगर आप एग्जिस्टिंग यूज़र है, आपने पहले ही ऐप पे Register किया तो आप मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल के Register कर सकते हैं, लेकिन आप पहली बार कर रहे हो तो आपको साइन अप पे टैप करना है, जो कि मैं साइन अप पे टैप कर रहा हूँ। साइन अप पे टैप करते हैं आपके सामने ये छोटा सा फॉर्म आ रहा है, जिसमें आपको आपका नाम भरना है, जो कि मैं भर रहा हूँ। यहाँ पे मोबाइल नंबर देना है, उसके बाद आपका ईमेल आईडी देना है। ध्यान रखिए कि आप मोबाइल नंबर करेक्ट टाइप करें, क्योंकि मोबाइल नंबर जो टाइप करें उसके ऊपर ओटीपी सेंड होगा और वो ओटीपी एंटर करने के बाद ही आप Register कर पाओगे, इसलिए मोबाइल नंबर करेक्ट टाइप कीजिएगा। आपका ईमेल आईडी टाइप कीजिए, उसके बाद सर्विस ब्रांच सिलेक्ट करना है। जब आप सर्विस ब्रांच पे यहाँ पे टैप करोगे तो आपके सामने लिस्ट ऑफ सर्विसेज आएगी। तो मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे आर्मी सिलेक्ट कर रहा हूँ, आर्मी पे मैं टैप कर रहा हूँ। आपकी जो सर्विस है आप उसे टैप कीजिए या सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद आपको पासवर्ड एंटर करना है, जो पासवर्ड आपको हमेशा याद रहेगा ऐसा पासवर्ड आप एंटर कीजिए। यहाँ पे मैं एट डिजिट का पासवर्ड एंटर कर रहा हूँ और पासवर्ड आपको कंफर्म पासवर्ड में भी वही टाइप करना है जो आपने ऊपर टाइप किया है। तो दो बार आपको यहाँ पे पासवर्ड लिखना है, जो कि आप बाद में इस ऐप में आपको लॉगिन करते समय यूज़ करोगे। फिलहाल तो आपको अभी सब कुछ होने के बाद Register बटन पे टैप करना है और जैसे ही आप Register बटन पे टैप करोगे आपके मोबाइल में एक ओटीपी आएगा, जो कि आपको ऊपर दिखाई देगा ओटीपी। इसे आप कॉपी बटन पे टैप करके कॉपी कर सकते हैं, या फिर आप कॉपी नहीं कर पा रहे तो आप मैसेज में जाकर इस ओटीपी को वहाँ से नोट डाउन करके यहाँ पे enter OTP receive on your phone के बॉक्स में आपको टाइप करना है। तो मैं यहाँ पे ओटीपी सिंपली पेश कर रहा हूँ क्योंकि मैंने कॉपी किया है और उसके बाद मैं Register पे टैप करूँगा। लेकिन अगर आपको ओटीपी नहीं आ रहा है तो आप रिसेंट ओटीपी पे क्लिक कर सकते हैं।
और अगर आपने मोबाइल नंबर गलत लिखा है तो चेंज नंबर पे क्लिक कर सकते हैं। फिलहाल तो Register पे जैसे आप टैप करोगे आपको ऊपर दिखाई दे रहा है कि आप सक्सेसफुली Register हो चुके हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको टॉप में दिखाई दे रहा है जय हिंद सतीश, मेरा नाम आ रहा है फिलहाल, आपका नाम आएगा, आपने जो नाम Register के टाइम पे डाला है। इसका मतलब आप सक्सेसफुली Register हो चुके हो। और जैसे आप Register कर लेते हो तो आपको CG Resettlement की ओर से कॉल आएगा और बाकी की सारी इंफॉर्मेशन आपको फ़ोन पर बताई जाएगी। Thank you very much.